हेलो फ्रेंस पल्कम बैक टू माई चानल अनिवित नेहां तो आज के इस वीडियो में हम एक कोश्चन लेकर के आहें जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे यह देखने में थोड़ा हाद लग रहोगा पर यह बहुत ही सिंपल है बहुत ही सिंपल का मतलब है दो मिनट में इसको सॉल्व कर लीजिएगा और यह सिंपलिफिकेशन मतलब सरली करन का कोश्चन है इसको हम बोड़ा मास के रूल पर सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले देखिए बोड़ा मास का हम लिख देते हैं बी ओडी एम एस ठीक एक कोश्चन में पहले डि आफ है मल्टिप्लाई तो आफ का मतलब होता है का डिवाइड का फिर मल्टिप्लाई का एड का और फिर शब्ट्रेक्ट का अब देखिए इसमें हमारा क्या सिर्फ है तीन प्लस है डिवाइड है और मल्टिप्लाई है मतलब है प्लस डिवाइड और मल्टिप्लाई इन ती फिर इसका काम करेंगे 1 उसके बाद 2 उसके बाद 3 आपको समझ में आई होगी मैंने इसलिए लिखा है कि अगर आपको बोड़ावास का रूल नहीं या दो तो आप इससे रिवाइज कर लिजेगा ठीक तो इसमें हमको क्या करना है सबसे पहले उपर वाले को लिखते हैं ठीक करना है तो डिवाइट यह यह और यह तो मल्टिप्लाई है तो 2 से 4 को करेंगे तो 2 से 4 को डिवाइट करेंगे तो हमारा क्या आएगा 2 आएगा ठीक अब देखें मारा मल्टिप्लाई में क्या है 3 तो लिख दियें अब आते हैं नीचे 4 प्लस और 7 2 से 3 3 से 2 डिवाइट हो कैसे करें कैसे करें तो नहीं तो देखिए पहले यहां पर यह 3 लिख देते कि क्योंकि पहले डिवाइट का काम है तो 3 लिख दिए इंटू में नहीं आ है तो वं में त3 लिख दिए अब आप सौचरी बटा में जैसे कि आप बनाते हो वीन का जोड या घड़ा बनाते हो सिppers तो जैसे माल लिए यहां पे टू है बटा में यहां प्रत करते हैं ना वान आता सब्ट सब्सक्तथ यहां पर देखें टू बटा में 2 है इसको divide किए तो उआना या न इसी तरीके से मतलब हाग ही होता है या तो 2 2 लिखे तो या 2 ब्रटा में 2 लिखे तो मतलुत बात सेम ही है इसी लिए ये जो divide था इसको उपर नीचे कर दें ठीक अब हमारा क्या है divide का काम खत्म हो गया अब हमारा multiply का काम आया तो multiply में अब सेम plus का काम तो है नहीं तो पहले 3 plus 3 में 2 से करेंगे तो कितना हो जाएगा 6 होगा अब 4 है plus का काम multiply के बाद करेंगे तो यह दोनों क्या है into में divide हो सकता है हाँ क्यों नहीं 3 से 3 divide हो गया अब हमारा क्या वच्छा 2 अब देखिए 3 और 9 को add करेंगे multiply का काम हो गया अब हमारा क्या बचा एड का काम बचा ठीक तो 3 और 6 का हो गया 9 और 4 और 2 का जोडेंगे तो हो जाएगा 6 हो गया अब इसको भी हम divide कर सकते हैं कैसे 3 3 जा 9 और 3 2 जा 6 तो हमारा answer क्या आएगा 3 बचा में 2 जो है उसका हम answer आएगा ठीक दोस्तों यहां देखिए अगर आपको जैसे divide का नहीं आ रहा हो जैसे यहां पर 3 से 2 divide नहीं हो रहा था तो हम क्या करेंगे तो इस condition में हम बचा में लिखेंगे और into है क्योंकि into जैसे भ अगर यहां plus रहता तब हम divide नहीं करते plus रहता minus रहता तब हम divide नहीं करते पर यहां into था इसलिए divide कर दिये और plus था तो plus का तो हमारा plus का भी काम हो गया और minus यह तो है नहीं bracket भी है नहीं तो सिर्फ हम इस 3 रूल पे चले हैं ठीक तो इस तरीके से इस questions को हम solve करेंगे पहले क किसका काम करेंगे फिर सेम रिपीट करेंगे डिभाइट का यहां पर देख लिजिए पहले एक नमबर में divide का सेकेन में अगर सिर्फ divide plus और गुना का रहे मतलब जोर का भाग का और गुना रहे तो उसमें सबसे पहले भाग का करेंगे फिर गुना का करेंगे फिर जोर का कर ठीक ना ऊपर के तरीके से सबसे पहले इसका ऐसे करते आते हैं तो सिर्फ यह तीन थे तो इस रूल पर हम चले हैं ठीक, आई होब आपको यह question समझ में आई हो कि यह देखने में हाद लग रहाता पर यह था बहुत ही सिंपल इसलिए हम यह कोशन आप लोग के साथ सेर किया है तो वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो पर लाइक कमेंट जरूर कर दीजेगा चानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल अकन प्रेस करना नहीं भूलियागा क्योंकि ऐसे ही इंपोर्टेंट वीडियो आपको मि मिलती रहेगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक लिए बाए